Hello everyone, myself Subita Chaudhary, Assistant Professor, Department of Zoology, LBS Government College Kotputli, Jaipur. मेरे आज के लेक्चर का जो टॉपिक है वो है techniques of biotechnology for BSc second year. Biotechnology में बहुत तरह की टेक्निक्स यूज की जाती हैं, जैसे कि recombinant DNA technology, PCR, DNA footprinting, cloning, RFLP, RAPD, AFLP and so many more. आज हम यहाँ पे जिस टेक्निक के बारे में बात करेंगे वो है PCR. PCR का पूरा नाम है POLYMERASE CHAIN REACTION. पॉलीमरेज यहाँ पे डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम से लिया गया है because this chain reaction is driven by a DNA polymerase enzyme. इस डायग्राम में आप देख सकते हैं ये डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम है और ये डीएनए का टेम्पलेट स्ट्रैंड है। ये फ्री डीएनटीपीज हैं जिनको ये डीएनए पॉलीमरेज इस टेम्पलेट स्ट्रैंड के अगेंस्ट में ऐड करता हुआ आगे बढ़ता है, जिसके कारण अपने को एक डीएनए की एक और कॉपी मिलती है। फिर अपन बात करते हैं PCR की definition. POLYMERASE CHAIN REACTION is a technique used in molecular biology to amplify a single copy or a few copies of a segment of DNA across several orders of magnitude, generating thousands to millions of copies of a particular DNA sequence. POLYMERASE CHAIN REACTION जो टेक्निक है ये मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में यूज की जाती है। अगर अपने पास किसी डीएनए सेगमेंट की एक कॉपी है या फिर कुछ ही कॉपीज हैं और अपन उनका नंबर एम्पलीफाई करना चाहते हैं तो उसके लिए अपन इस टेक्निक का यूज कर सकते हैं। इसके द्वारा अपन उस डीएनए सेगमेंट की थाउजेंड्स से मिलियंस ऑफ कॉपीज़ अपन प्राप्त कर सकते हैं, वो भी बहुत कम समय में। PCR टेक्निक डेवलप की गई थी 1983 में by Kary Mullis. PCR now a common technique used in clinical and research laboratories for a broad variety of application. In 1993, Mullis was awarded the Nobel Prize in Chemistry for his work on PCR और इसके लिए नोबेल प्राइज भी मिला था मुलिस को 1993 में। फिर अपन बात करते हैं PCR के कंपोनेंट्स की। तो सबसे पहले अपन बात करेंगे डीएनए टेम्पलेट की। डीएनए टेम्पलेट वो डीएनए सेगमेंट है जिसका अपने को एम्पलीफिकेशन करना है। सेकंड नंबर पे आता है ऑलिगोन्यूक्लियोटाइड प्राइमर्स। ये अपन सब जानते हैं कि डीएनए पॉलीमरेज को डीएनए रेप्लिकेशन का इनिशिएशन कह सकते हैं या फिर PCR को इनिशिएट करने के लिए प्राइमर्स की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि प्राइमर्स डीएनए पॉलीमरेज को पॉलीमरेज को फ्री थ्री प्राइम पे जो ओ एच है वो प्रोवाइड करवाते हैं। तो दो तरह के प्राइमर्स अपन यूज करेंगे, forward and reverse. Third number पे आता है डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड ट्राइफॉस्फेट, जैसे कि D A T P, D T T P, D C T P and D G T P, ये एज ए रॉ मटेरियल की तरह यूज होते हैं। फिर आता है buffer and M G two plus concentration. M G two plus concentration यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है डीनेचुरेशन एंड एनेलिंग में। फिर आता है डीएनए पॉलीमरेज। यहाँ पे जो डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम यूज होगा वो है टैग पॉलीमरेज। इसके बारे में भी अपन आगे बात करेंगे। DNA polymerase sequentially add nucleotide complementary to template strand at 3 prime OH of the bound primers and synthesize new strands of DNA complementary to target sequence. Suppose करो ये अपना डीएनए टेम्पलेट स्ट्रैंड है और ये यहाँ पे इसके अगेंस्ट में प्राइमर है। अब जो डीएनए पॉलीमरेज है ये यहाँ पे जो प्राइमर का ये थ्री एंड है, ये फाइव प्राइम होगा एंड ये थ्री प्राइम, और ये फाइव प्राइम होगा और ये थ्री प्राइम है प्राइमर का एंड। तो यहाँ पे डीएनए पॉलीमरेज न्यूक्लियोटाइड ऐड करेगा। The most commonly use DNA polymerase is Taq DNA polymerase, और जो एंजाइम है उसका नाम है टैक पॉली डीएनए पॉलीमरेज, और ये एंजाइम एक बैक्टीरिया से लिया जाता है, उस बैक्टीरिया का नाम है थर्मस एक्वेटिकस। चूँकि ये बैक्टीरिया थर्मोफिलिक बैक्टीरिया है, मतलब ये बहुत ही हाई टेम्परेचर में भी सर्वाइव कर सकते हैं। फिर अपन बात करते हैं प्राइमर्स की। Primers are synthetic DNA strands of about 18 to 25 nucleotide complementary to 3 prime end of the template strand. Primers को सिंथेटिक डीएनए स्ट्रैंड्स इसलिए कहा गया क्योंकि वो अपने द्वारा डिजाइन किए गए हैं, नेचुरली नहीं है, वो अपने द्वारा डिजाइन किए गए हैं। और ये कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं किसके, ये अपना सपोज फाइव प्राइम एंड ये थ्री प्राइम है टेम्पलेट स्ट्रैंड का। यहाँ पे अगर अपना प्राइमर बाइंड कर रहा है तो इस टेम्पलेट स्ट्रैंड के अगेंस्ट में ये कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं। DNA polymerase start synthesizing new DNA from three prime end of the primer. और जैसा अपन पहले भी बात कर चुके हैं कि ये प्राइमर का थ्री एंड है और यहाँ से डीएनए पॉलीमरेज इनिशिएशन स्टार्ट करता है। जैसा कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, अपन ने कहा था कि दो तरह के प्राइमर्स अपन यूज करेंगे, forward primer and reverse primer.
ये अपने डबल स्टैंडर्ड जो डीएनए लिया था वो अब अनफोल्डेड स्टेट में है। एक स्टैंड को अपन सेंस स्ट्रैंड करें और दूसरे को एंटी सेंस। सेंस स्ट्रैंड के अगेंस्ट में जो प्राइमर है वो है reverse primer and anti sense strand के अगेंस्ट में जो प्राइमर है वो है फॉरवर्ड प्राइमर। अब अपन बात करते हैं PCR के प्रोसीजर की। There are three major steps in a PCR which are repeated repeated for thirty और forty cycles. This is done on an automated cycler which can heat and cool the tubes with the reaction mixture in a very short time. PCR की जो प्रोसेस है वो तीन स्टेप्स में होती है और लगभग तीस से चालीस साइकिल्स रन होते हैं। सबसे पहला जो स्टेप है वो है denaturation at 94 degree Celsius. During the heating step और denaturation the reaction mixture is heated to 94 degree Celsius for one minute which causes separation of DNA double stranded. Now each strand act as template for synthesis of complementary strand. जो अपना डबल स्टैंडर्ड डीएनए था वो अब 94 डिग्री सेल्सियस पे डीनेचर हो जाता है और दो स्ट्रैंड अपने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अपना डबल स्टैंडर्ड डीएनए था, यहाँ पे डीनेचुरेशन करने पे ये अपने को दो सिंगल स्टैंडर्ड दो सिंगल स्ट्रैंड ऑफ डीएनए मिल जाते हैं। सेकंड स्टेप अपना annealing, annealing at 54 degree Celsius. This step consist of cooling of reaction mixture after denaturation step to 54 degree Celsius which causes hybridization of primers to separated strand of DNA. Annealing में क्या होगा, एक तो टेम्परेचर कम हो जाए, कम करना पड़ेगा अपने को 54 डिग्री सेल्सियस, क्योंकि अपन चाहते हैं कि अब अपने जो प्राइमर्स हैं वो सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए के साथ बाइंड कर जाएँ, तो उसके लिए अपने को टेम्परेचर को कम करना पड़ता है, तभी अपने प्राइमर्स डीएनए टेम्पलेट के साथ बाइंड होंगे, अदरवाइज नहीं होंगे। The length and GC content of the primer should be sufficient for stable binding with template. ये अपने को थोड़ा ध्यान रखने की बात है कि जो प्राइमर का फाइव एंड है उस पर अपने को जीसी कंटेंट ज़्यादा रखना है, क्योंकि अपन जानते हैं कि जी और सी के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होता है जो कि इसको स्ट्रेंथ देता है, प्राइमर को डीएनए के साथ अच्छी बाइंडिंग प्रोवाइड कराता है। ये डायग्राम में आप देख सकते हैं, ये अपने दो सिंगल स्ट्रैंड टेम्पलेट स्ट्रैंड थे, ये दो प्राइमर्स हैं यहाँ पे जो थ्री प्राइम पे बाउंड हो जाते हैं।
थर्ड जो स्टेप अपना वो है extension. Extension at 72 degree Celsius. The reaction mixture is heated to 72 degree Celsius which is the ideal working temperature for the Taq polymerase. अपन बात कर चुके थे पहले भी कि टैक पॉलीमरेज हैं वो हाई टेम्परेचर में सर्वाइव कर जाते हैं, इसीलिए टैक पॉलीमरेज को यहाँ PCR में यूज किया जाता है। और इनका जो ऑप्टिमल टेम्परेचर जिसमें अच्छा काम कर सकते हैं वो है 72 degree Celsius. The polymerase adds nucleotide complementary to template on 3 prime O H of primers, thereby extending the new strand. इस डायग्राम में देखिए, यहाँ तक ये अपने प्राइमर थे और ये प्राइम, प्राइमर का थ्री ओ एच था। यहाँ पे डीएनए पॉलीमरेज डीएनटीपीज को ऐड करते हुए स्ट्रैंड्स को फर्दर एक्सटेंड करता जाता है और इस तरह से अपने को ये जब ये साइकिल कंप्लीट हो जाएगा तो अपने को दो कॉपीज में ये डीएनए मिल जाता है। ये पूरी PCR एक साथ तीनों स्टेप्स को दिखाया गया है। सबसे पहले है डीनेचुरेशन। डीनेचुरेशन लगभग एक मिनट के लिए 94 डिग्री सेल्सियस पे, जिससे डबल स्टैंडर्ड डीएनए है वो दो सिंगल स्टैंडर्ड में कन्वर्ट हो जाता है। फिर सेकंड स्टेप अपना एनीलिंग, जो कि 45 सेकेंड्स के लिए होता है और 54 डिग्री सेल्सियस पे। इसमें ये अपने प्राइमर्स हैं, यहाँ पे forward and reverse primer bind हो चुके हैं। फिर थर्ड जो स्टेप है वो है अपना एक्सटेंशन, दो मिनट के लिए 72 डिग्री सेल्सियस पे। अब यहाँ पे ये फ्री डी एन टी पीज हैं जो रॉ मटेरियल की तरह यूज हो रहे हैं और इनको यूज करते हुए डीएनए पॉलीमरेज ये स्ट्रैंड्स को एक्सटेंड कर रहे हैं। फिर आता है फाइनल होल्ड। जब तीनों स्टेप्स के कम से कम 35 से चालीस साइकिल कंप्लीट हो जाते हैं, उसके बाद first three steps are repeated 35 to 40 times to produce millions of exact copy of the target DNA. Once several cycles are completed during the hold step, 4 to 15 degree Celsius temperature is maintained for short term storage of the amplified DNA sample. फिर अपने को टेम्परेचर को मेंटेन करना है थोड़ी देर के लिए four to fifteen degree Celsius, ताकि अपने को जो एम्पलीफाइड डीएनए सैंपल है वो अपने को मिल सके।
PCR and exponential cycle. As both strand are copies during PCR, there is an exponential increase of the number of copies of the gene. अपन देखेंगे कि अपने को सडन से एम्पलीफाइड कॉपीज मिलती हैं PCR में। Suppose there is only one copies of the desired gene before the PCR starts. After one cycle of PCR there will be two copies. After two cycles of PCR there will be four copies. After three cycle there will be eight copies and so on. यहाँ पे एक फॉर्मूला यूज होता है कि एक साइकिल के बाद अपने को दो कॉपीज मिलती हैं, दो के बाद अपने को चार। तो यहाँ पे जो अपन जो फॉर्मूला यूज करें वो है टू की पावर एन। एन यहाँ पे है नंबर ऑफ साइकिल। अपन चाहते हैं कि चार साइकिल के बाद अपने को कितने कॉपीज मिलेंगी, तो टू की power four equals to sixteen. इस तरह से अपन पता कर सकते हैं कि कितने साइकिल बाद में कितनी कॉपीज अपने को मिलेंगी। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये सपोज अपना वांटेड जीन है जिसकी आ, अपने को जिसका अपने को एम्पलीफिकेशन करना है। First cycle, second cycle, third cycle, और इस तरह से अपन देखेंगे कि थर्टी सिक्स साइकिल के बाद अपने को sixty eight billions of copies अपने वांटेड जीन की मिलेंगी। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी फास्ट ये टेक्निक है जिसके द्वारा अपन एम्पलीफाइड कॉपीज़ प्राप्त कर सकते हैं। फिर अपन देखेंगे reaction condition and experimental protocol. कुछ प्रोटोकॉल्स हैं जिसको अपने को फॉलो करना पड़ता है, अदरवाइज PCR सक्सेसफुली नहीं होगा। Denaturation denaturing condition are best at 94 to 95 degree Celsius for 30 to 60 second. हमें यहाँ पे डीनेचुरेशन के ड्यूरिंग 94 से 95 डिग्री सेल्सियस मेंटेन करना पड़ेगा। Lower temperatures may result in incomplete denaturation of target template and PCR products. अगर अपन टेम्परेचर कम रखेंगे तो हो सकता है डीएनए के जो डबल स्ट्रैंड है वो सेपरेट ही ना हो। High temperatures and temperature and a longer amount of time can lead to enzyme activity loss. और अगर ज़्यादा टेम्परेचर कर देंगे तो वो अपने एंजाइम को डिस्ट्रॉय कर सकता है। ये PCR मशीन है। अपना जो सैंपल है वो point two M L P C R की जो ट्यूब्स हैं उनमें अपन लोड करेंगे। लोड करने के बाद ट्यूब्स को रखने के बाद ढक्कन को अच्छे से लगाएंगे। इसके जो मैनुअल्स हैं उनको सेट करेंगे कि नंबर ऑफ साइकिल्स कितने करने हैं, ये सब चीज़ें, और फिर स्टार्ट बटन पे ओके कर देंगे।
फिर अपन देखते हैं PCR के यूज़ क्या हैं, कहाँ कहाँ अपन इसको यूज करते हैं। तो अपन देख सकते हैं मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में इसका बहुत यूज़ होता है, माइक्रोबायोलॉजी में, जेनेटिक्स में, डायग्नोस्टिक क्लिनिकल लेबोरेटरीज में, फॉरेंसिक साइंस में तो इसका जो रोल है वो बहुत ही ज़्यादा है। जैसे कि जितने भी क्राइम सीन्स होते हैं वहाँ पे फॉरेंसिक टीम को अगर बहुत ही अगर एक बाल भी या फिर नाखून का टुकड़ा या ब्लड की एक बूंद भी मिल जाती है तो उसको वो कलेक्ट करते हैं और वहाँ से उसका डीएनए सेपरेट किया जाता है। उस डीएनए को PCR के थ्रू एम्पलीफाइड करके क्रिमिनल की पहचान की जाती है। Hereditary studies, environmental sciences, paternity testing, आजकल हॉस्पिटल्स में बच्चों को बदल दिया जाता है तो वहाँ पे भी डीएनए मैच करके और उसके द्वारा अपन PCR को यूज करके वो आ, मसले भी सुलझाए जाते हैं एंड मैनी अदर एप्लीकेशंस। तो आज के लिए इतना ही। Thanks, thank you so much.